Israel ये वो देश है जो पिछले 2.5 महीने से युद्ध की आग में जल रहा है, लेकिन यहाँ काम करने के लिए हरियाणा सरकार ने 10,000 लोगों की वैकेंसी निकाली है। ये पहली बार है जब राज्य की कंपनी हरियाणा कौशल रोजगार निगम विदेश में नौकरी देने जा रही है। कंपनी ने वेबसाइट पर 3 देशों के लिए आवेदन मांगे हैं, जिनमें दुबई, ब्रिटेन और इजराइल शामिल हैं। लेकिन इन तीनों देशों में इजराइल सबसे खास है, क्योंकि यहाँ के लिए हरियाणा सरकार ने 10,000 नौकरियां निकाली हैं, जबकि दुबई और ब्रिटेन के लिए सिर्फ 170 लोगों को चुना जाएगा। हरियाणा सरकार की कंपनी ने दुबई में सिक्योरिटी गार्ड, ब्रिटेन में नर्स और इजराइल में कंस्ट्रक्शन सेक्टर में 4 अलग अलग पदों के लिए भर्तियां निकाली हैं। रिपोर्ट्स की माने तो इजराइल और हमास के बीच 7 अक्टूबर से युद्ध जारी है। करीब 2.5 महीने बीत चुके हैं। युद्ध की शुरुआत में ही इजराइल ने अपने यहाँ काम करने वाले फिलिस्तीनियों के वर्क परमिट रद्द कर दिए थे, जिसके चलते इजराइल को काम करने वालों की कमी का सामना करना पड़ रहा है। दावा है कि इजराइल को 1 लाख से ज़्यादा लोगों की ज़रूरत है और इसी ज़रूरत को पूरा करने के लिए हरियाणा कौशल रोजगार निगम ने कंस्ट्रक्शन सेक्टर में अनुभवी लोगों से आवेदन मांगे हैं। हालांकि ये भर्ती सिर्फ हरियाणा के लोगों के लिए है, यानी इन नौकरियों के लिए सिर्फ हरियाणा के लोग ही आवेदन कर सकते हैं। हरियाणा कौशल रोजगार निगम में 4 तरह की नौकरियों के लिए हरियाणा का कोई भी व्यक्ति अप्लाई कर सकता है। इसमें framework shuttering carpenter, iron bending, ceramic tile और प्लास्टरिंग जैसे काम शामिल हैं। कंपनी के नोटिफिकेशन के मुताबिक framework shuttering carpenter, iron bending के लिए 3-3 हज़ार, सेरेमिक टाइल और प्लास्टरिंग का काम करने के लिए 2-2 हज़ार लोगों की ज़रूरत है। हालांकि नौकरी के लिए अप्लाई करने वाले के पास कम से कम 3 साल का एक्सपीरियंस और 10वीं पास होना ज़रूरी है। इन नौकरियों के लिए उम्र सीमा 25 से 45 साल रखी गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक नौकरी के लिए चुने गए व्यक्ति इजराइल में 5 साल तक जॉब कर सकते हैं, लेकिन उनका वर्क वीज़ा हर साल बढ़ाया जाएगा। खास बात यह है कि इन नौकरियों के लिए आवेदनकर्ता को इंग्लिश भाषा का आना अनिवार्य है। रिपोर्ट की माने तो इजराइल में काम करने वालों के लिए 800, यूके के लिए 300 और दुबई में सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी के लिए करीब 700 आवेदन मिल चुके हैं। नोटिफिकेशन के मुताबिक नौकरियों के लिए अप्लाई करने की अंतिम तारीख 20 दिसंबर है। अब सवाल ये कि दिन में कितने घंटे काम करना होगा और सैलरी कितनी मिलेगी। हरियाणा कौशल रोजगार निगम के मुताबिक इन नौकरियों का चयन ऑफलाइन इंटरव्यू के जरिए होगा। इजराइल में नौकरी पाने वालों को दिन में 9 घंटे और महीने में 26 दिन काम करना होगा। व्यक्ति को काम से अगर छुट्टी लेनी है तो वह इजरायली लेबर कानूनों के तहत वहां की कंपनी देगी। नौकरी करने वाले व्यक्ति को हर महीने 6100 इजरायली न्यूज शेकेल करेंसी मिलेगी, जो भारतीय रुपए में करीब 1,38,000 रुपये बनती है। इसके अलावा नौकरी करने वाले व्यक्ति के लिए मेडिकल इंश्योरेंस और आवास की व्यवस्था भी रहेगी, लेकिन उसका पैसा व्यक्ति को अपनी जेब से देना होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक मेडिकल इंश्योरेंस के लिए करीब 3,000 रुपये और आवास के लिए प्रति महीना करीब 10,000 रुपये तक देना पड़ सकता है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि हर महीने मिलने वाला पैसा व्यक्ति के बैंक अकाउंट में जमा होगा और उसे ये पैसा एक मुश्त ब्याज समेत दिया जाएगा, वो भी तब जब कॉन्ट्रैक्ट पूरा होने के बाद वो व्यक्ति इजराइल छोड़ देगा।
इसका मतलब ये है कि इजराइल में नौकरी करने वालों को हर महीने पैसा नहीं मिलेगा। इसके अलावा नौकरी करने वाले व्यक्ति को खाने पीने का ध्यान खुद ही रखना होगा। बता दें कि पिछले 2.5 महीने से इजराइल और गाजा के बीच युद्ध जारी है, जिसमें करीब 20,000 लोगों की मौत हो गई है और करीब 50,000 लोग घायल हैं। इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए बने रहिए News18 Hindi originals के साथ।